हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है TERRE policy centre ने अपना six edition of TERRE Olympiad tenth of August को लॉन्च कर दिया है, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन और एग्ज़ाम पोर्टल दोनों ही ओपन हो चुके हैं। जब भी आप TERRE Olympiad के लिए रजिस्ट्रेशन करने जाते हैं या एग्ज़ाम करने जाते हैं तो एक मन में क्वेरीज होती है या एक क्वेरी होती है कि हम इस ओलंपियाड के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करें, इसके लिए एग्ज़ाम कैसे दें या फिर मार्कशीट कैसे डाउनलोड करें या सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करें। तो ये वीडियो एक एक्सप्लेनेटरी है आपके लिए कि step by step TERRE Olympiad की एग्ज़ाम में कैसे पार्टिसिपेट करना है। तो इस ओलंपियाड में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सिंपली ये एक मोबाइल वर्जन है। जब भी आप लैपटॉप या कंप्यूटर को ओपन करेंगे तो उसमें थोड़ा व्यू अलग दिखाई देगा, लेकिन मोस्टली बटन्स और इन्फॉर्मेशन सेम रहेगी। तो एंड्रॉयड फ़ोन में जब अगर आप ओलंपियाड के एग्ज़ाम के लिए ट्राई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम या कोई भी इंटरनेट एक्सप्लोरर या मोज़िला फायरफॉक्स जो भी है उसमें आपको जाके बस सिंपली TERRE Olympiad सर्च करना है या टाइप करना है। जैसे ही आप करेंगे TERRE Olympiad आपका वेबसाइट का बटन आपको दिखाई देगा और इस तरह से TERRE Olympiad का पेज खुलेगा जहाँ से आपको वेबसाइट पे क्लिक करना है। अगर आपके पास डायरेक्ट TERRE Olympiad की लिंक है तो आप डायरेक्ट वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इस तरह से TERRE Olympiad की वेबसाइट को सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप TERRE Olympiad की वेबसाइट की लिंक पे क्लिक करेंगे या फिर वेबसाइट पे सर्च करेंगे तो आपको ऐसा एक पेज दिखाई देगा जहाँ पे एक पॉपअप दिखाई देता है जिसमें पहले लिखा हुआ था for exam login and then for registration. अगर आपने ऑलरेडी TERRE Olympiad के लिए रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और आपके पास आपका एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड है या आपके टीचर्स ने दिया है तो आप फॉर एग्ज़ाम लॉगिन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप डायरेक्ट यहाँ फॉर रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक करके बटन पे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट पे और ब्राउज़ करना है और वेबसाइट देखनी है तो आप सिंपली इसको स्किप कर दीजिए। और इस तरह से TERRE Olympiad की पूरी वेबसाइट दिखाई देती है। ये एक मोबाइल वर्जन है तो ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। ग्रीन बॉक्सेस हैं जिसमें लिखा हुआ है sapling category, plant category, tree category. आपको पता है कि TERRE Olympiad की जो एग्ज़ाम है वो तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है, जहाँ sapling category fifth to ninth standard के स्टूडेंट्स के लिए है, प्लांट कैटेगरी जो कि टेंथ टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है और ट्री कैटेगरी ये अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए। यहाँ एक स्कूल रजिस्ट्रेशन का बॉक्स भी है। तो जब भी कोई स्टूडेंट अगर TERRE Olympiad के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहे तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि स्कूल रजिस्ट्रेशन उनका फर्स्ट हो, क्योंकि जब भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उनको उनका स्कूल कोड पूछा जाता है और वो तभी होता है जब उनके स्कूल ने TERRE Olympiad की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है।
आ, ये स्कूल रजिस्ट्रेशन इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि TERRE Olympiad की तरफ से सिर्फ स्टूडेंट्स को ही अवार्ड नहीं है, सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही अवार्ड नहीं है, बल्कि स्कूल्स के लिए भी है फॉर मैक्सिमम स्टूडेंट पार्टिसिपेशन के लिए। तो वो पार्टिसिपेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए स्कूल का रजिस्ट्रेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो रजिस्ट्रेशन सिर्फ स्कूल की अथॉरिटी लाइक टीचर, उनके प्रिंसिपल या एचओडी ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और स्कूल रजिस्ट्रेशन के बाद एक स्कूल कोड मिलता है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ अगर स्कूल रजिस्ट्रेशन करते हैं तो इस तरह का एक फॉर्म अपीयर होता है जिसमें स्कूल की details like school name, college name, select state, country, city, pin code, school rural area से या सिटी एरिया से बिलोंग करता है, contact number and email ID जो कि करेक्ट होना चाहिए क्योंकि जो भी फ्यूचर कन्वर्जेशन है आपके ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर के ही थ्रू किया जाता है TERRE Olympiad के एडमिन से। सो, इस तरह से स्कूल रजिस्ट्रेशन करने के बाद स्कूल को एक स्कूल कोड मिलता है जो कि उन्हें अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना पड़ता है। जब भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उन्हें वो स्कूल कोड फिल करना पड़ता है ताकि TERRE Olympiad का जो एडमिन है वो ये आइडेंटिफाई कर पाए कि ये स्पेसिफिक स्टूडेंट इस स्कूल से है। अगर वो किसी स्कूल से फॉर एग्जांपल जेएनवी के किसी स्कूल से एक हज़ार बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया है, पार्टिसिपेट किया है TERRE Olympiad ने, और अगर उन्होंने अपने स्कूल का कोड डाला हुआ है, स्कूल कोड जो कि TERRE Olympiad school registration से मिला हुआ है, तो TERRE Olympiad का एडमिन उनको आइडेंटिफाई कर पाएगा कि ये स्कूल उसी स्पेसिफिक ये स्टूडेंट उसी स्पेसिफिक स्कूल से है। और अगर ओलंपियाड में किसी स्कूल से मैक्सिमम स्टूडेंट पार्टिसिपेशन वन थाउजेंड है तो वो स्कूल को स्कूल अवार्ड दिया जाएगा। सो ये एस, इस तरह से आप स्कूल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आप कैटेगरी वाइज आप जिस भी कैटेगरी में बिलोंग करते हैं स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आप स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के लिए दो मेथड्स हैं। एक, अगर स्कूल खुद स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर सकता है बल्क स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्मेट के थ्रू, और वो बल्क स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्मेट जब स्कूल अपना स्कूल रजिस्ट्रेशन के अंडर रजिस्ट्रेशन करता है तो वो उनको बल्क स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्मेट एक एक्सेल फाइल भेजी जाती है TERRE Olympiad की तरफ से, जिसको उन्हें स्टूडेंट की डिटेल के साथ फिलअप करके TERRE Olympiad को भेजना पड़ता है रिटर्न। और TERRE Olympiad के एडमिन की तरफ से हर स्टूडेंट के लिए एक यूनिक इनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड जनरेट करके उसी एक्सेल फाइल के थ्रू स्कूल को भेज दिया जाता है। तो ये एक प्रोसेस है और वो एक्सेल फाइल में जो भी इनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड हर स्टूडेंट के लिए दिए हो गए हैं, टीचर्स को अपने स्टूडेंट के साथ शेयर करना पड़ता है और स्टूडेंट अपने एग्जाम अटेंड कर सकते हैं। ये एक प्रोसेस है। दूसरा प्रोसेस है कि इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन, स्टूडेंट खुद अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं ये तीनों ग्रीन बटन्स के थ्रू। अगर यहाँ से भी आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हैं तो यहाँ वेबसाइट के राइट हैंड कॉर्नर में ये तीन बटन दिए हैं। मोबाइल में ये इस तरह से बटन है। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर में चेक करते हैं तो होम स्क्रीन पे टॉप लाइन में ये सारे स्पेसिफिक बटन्स दिए हुए हैं, like home, about us, updates. Updates में इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए होते हैं TERRE Olympiad की तरफ से, लाइक इंपॉर्टेंट डेट्स हैं या फिर प्रिंसिपल या एच के लिए कोई लेटर है, इस तरह से कुछ ना कुछ नए अपडेट्स दिए होते हैं। एजुकेशन बटन ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है TERRE Olympiad का। अगर किसी बच्चे को लगता है कि उन्हें TERRE Olympiad के लिए खुद को प्रिपेयर करना है, किस तरह से क्वेश्चन आते हैं, तो वो इस बटन पे जाके सिंपली यहाँ पे कुछ लिंक दी हुई हुई है ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की या online quiz की, उस लिंक पे जाके सिंपली अपने लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कुछ तरह से दिए होते हैं, वो वहाँ जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो थोड़ा आ, उनको एक ऑनलाइन एग्ज़ाम का प्रैक्टिस हो सकता है यहाँ से। दूसरा, इन्हीं बटन्स में जाके नीचे अवार्ड्स भी दिए हुए हैं। जैसे कि स्टूडेंट्स को पता है कि TERRE Olympiad की तरफ से विनर स्टूडेंट को, टॉप ट्वेंटी स्टूडेंट्स को national level या नेशनल प्लेटफॉर्म पे अवार्ड दिए जाते हैं और ये अवार्ड मोस्टली डिजिटल गैजेट्स होते हैं, जैसे कि laptop, mobile phone, tablet, hard drive, Kindle, pen drive. So यहाँ कुछ अवार्ड्स दिए हुए हैं, बाकी विद वन थाउजेंड प्राइजेज और गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो कि यहाँ मेंशन नहीं किए हैं लेकिन दिए जाते हैं। सो, इस तरह से विनर्स को अवार्ड दिए जाते हैं TERRE Olympiad की तरफ से। नेशनल प्लेटफॉर्म पे अवार्ड सेरेमनी होती है जो कि मोस्ट प्रोबेबली जनवरी में होती है हर साल। आ, फिर यहाँ आता है ओलंपियाड रजिस्ट्रेशन। जैसा कि हमने होम पेज पे फोर ग्रीन बॉक्सेस देखे थे, हम वहाँ से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इस ओलंपियाड रजिस्ट्रेशन से भी हम अपना स्कूल या स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद आता है एग्ज़ाम लॉगिन। यहाँ एग्ज़ाम लॉगिन का ये बटन दिया हुआ है। स्टूडेंट्स अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो उनको बस यहाँ क्लिक करना है, अपना एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड डाल के एग्ज़ाम के लिए Register करना है, सॉरी एग्ज़ाम अटेंड कर लेनी है। यहाँ हम देखेंगे TERRE Olympiad के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं सैपलिंग कैटेगरी में रजिस्ट्रेशन करना चाहती हूँ, अगर मैं फिफ्थ टू नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंडर बिलोंग करती हूँ, तो जस्ट सैपलिंग कैटेगरी पे क्लिक करना है। हमें ये फॉर्म अपीयर होता है TERRE Olympiad का जो कि फिलअप करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल फर्स्ट नेम में अपना फर्स्ट नेम डालना है, मिडिल नेम में मिडिल नेम डालना है, enter your last name, last name डालना है, मोबाइल नंबर, मेक श्योर कि आपका जो मोबाइल नंबर आप डालें वो करेक्ट मोबाइल नंबर हो, क्योंकि फ्यूचर में आपके साथ जो भी मैसेज कन्वे किया जाएगा TERRE Olympiad की तरफ से आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू किया जाता है। मेक श्योर आपका ईमेल आईडी भी करेक्ट हो, क्योंकि आपका जो मार्कशीट है या आपके एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड है आपके इसी ईमेल आईडी पे आते हैं। Date of birth, date of birth में आपको सिंपली डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करना है, ईयर सेलेक्ट करना है, आप जिस भी ईयर में आपका बर्थ हुआ हो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं।
वो जो मंथ है आपका बर्थ मंथ आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी डेट है आपकी आप सेलेक्ट करके डेट ऑफ बर्थ भर सकते हैं। आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, for example economic backward, S C, S T, O B C, general, whatever, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं इस फॉर्म में। फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो चेक कर दीजिए, अगर नहीं है तो इसको अनचेक ही रहने दीजिए। आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं या सिटी एरिया से, जो भी है आप चेक कर दीजिए। आपका एड्रेस लाइन, एड्रेस आपका जो भी आपका घर का या स्कूल का एड्रेस है आप डाल दीजिए। कंट्री में इंडिया, ये national level Olympiad है तो आपको इंडिया भरना है। सेलेक्ट स्टेट, आप जिस भी स्टेट के हैं आप, आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। और सिटी में आप जिस सिटी में आते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ दिल्ली किया है तो हम अगर दूसरा स्टेट का एग्जांपल देखें तो कर्नाटका अगर हमने सेलेक्ट किया है तो जिस भी सिटी के अंडर आप आते हैं या नियर बाई सिटी, आप उसको जस्ट सेलेक्ट कर सकते हो और आपका एरिया का पिन कोड जो भी है आप डाल दीजिएगा। अभी यहाँ एक पूछा जाता है have school code, जैसा कि हमने वीडियो में पहले बताया है कि आ, कोई भी TERRE Olympiad की रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्कूल को रजिस्ट्रेशन करना इम्पोर्टेंट है, आ, तभी स्कूल अवार्ड्स के लिए स्कूल आइडेंटिफाई करना इजी हो जाता है। तो अगर आपके स्कूल ने आपको अपना स्कूल कोड दिया है या आपका स्कूल रजिस्टर है तो आप बस यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और अपना स्कूल कोड जो कि स्कूल की तरफ से शेयर किया गया है वो यहाँ फिल कर दीजिए। अगर आपका स्कूल कोड आपको नहीं मिला है या आपका स्कूल इस ओलंपियाड में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है और आपको इसकी इंफॉर्मेशन, ओलंपियाड की इंफॉर्मेशन इंडिविजुअली या किसी अदर सोर्सेज से मिली है, आपको इंडिविजुअली पार्टिसिपेट करना है, तो आप don't have school code पर क्लिक कीजिए और अपना स्कूल का पूरा नाम इसमें फिल कर दीजिए। लाइक फॉर एग्जांपल आपका अगर स्कूल का नाम है ज्ञान भारती विद्या मंदिर, तो ज्ञान भारती विद्या मंदिर आप इसमें टाइप कर दीजिए। और किस एरिया से है आप, आप जो आपका जो एरिया का नाम है, स्पेसिफिक नाम है जो, वो आप इसमें भर दीजिए, ज्ञान भारती विद्या मंदिर, विद्या मंदिर, और आप जो भी एरिया से हैं वो आप इसमें फिलअप कर दीजिए। स्टैंड एस टी डी या एस टी डी से मतलब आप किस स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं वो है, तो अगर फॉर एग्जांपल सेवन स्टैंडर्ड तो आप क्लिक कर दीजिए। ऑलरेडी ये सैपलिंग कैटेगरी दिखा रहा है। U I D number, U I D number के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है आपको अपना ट्वेल्व डिजिट का यू आई डी इसमें आधार कार्ड नंबर इसमें डालना है। इनकेस अगर आपके पास आपका आधार नहीं है, आपने नहीं बनवाया है, तो आप अपने पेरेंट्स में से किसी का भी आधार नंबर इसमें डाल सकते हैं। इनकेस अगर उनके पास भी अपना आधार नंबर नहीं है, उन्होंने भी नहीं बनवाया है, तो आपके पास सिर्फ एक ओनली ऑप्शन रह जाता है, अपलोड आईडी प्रूफ। आपको अपना एक आईडी प्रूफ जिसका साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक फ़ोटो हो सकता है, आप मोबाइल से भी फ़ोटो लेके आईडी प्रूफ का यहाँ अपलोड कर सकते हैं। वो आईडी प्रूफ आपका स्कूल आईडी हो सकता है, आपका वोटर आईडी हो सकता है, या फिर कोई अदर आईडी जिसमें आपका फ़ोटो हो, इस तरह का आईडी आप इसमें डाल दीजिए और सेंड बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के सेंड बटन पे क्लिक करते हैं, आपको इस तरह का एक पेज अपीयर होता है जिसमें लिखा हुआ है you are successfully registered, below are your login details for exam portal, और आपका एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड दिया हुआ है और मैसेज है please note that exam portal will start from first round from tenth of August to thirtieth September. So याद रखिएगा, TERRE Olympiad में पार्टिसिपेट करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए और एग्ज़ाम देने की लास्ट डेट तीस सितंबर है। थर्टीथ सितंबर तक ये ओलंपियाड का एग्ज़ाम और रजिस्ट्रेशन पोर्टल 24 घंटे खुला हुआ है। Twenty four into seven thirty September तक ये खुला हुआ है। आपको जब मन में आया आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रात को 12 बजे, 10 बजे, दोपहर में, दिन में, जब भी आपको मन करे आप रजिस्ट्रेशन कीजिए और एग्ज़ाम दीजिए। और मेक श्योर आप जब भी ये पेज आपको अपीयर हो तो अपना एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि अगर इन केस अगर कुछ टेक्निकल इशू होता है या आपने अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपका ईमेल आईडी है वो गलत लिखा है या रॉन्गली फिल किया है तो आपको ये एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड अपने ईमेल पे नहीं आ पाता है। सो मेक श्योर आप इस एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड को नोट डाउन कर लें या फिर इसका स्क्रीनशॉट निकाल लें। आप अगर इमीडिएटली अपना एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो यहाँ बॉटम में एग्ज़ाम लिंक दी हुई है, आप यहाँ से क्लिक करके एग्ज़ाम पोर्टल पे जा सकते हैं। या फिर जैसे कि TERRE Olympiad की वेबसाइट पे जब आप वेबसाइट ओपन करते हो तो होम स्क्रीन पे एक पॉपअप आता है। फॉर एग्जांपल एक जहाँ पे आपको एग्ज़ाम की डायरेक्ट लिंक दी हुई है, आप देख सकते हो फॉर एग्ज़ाम लॉगिन, यहाँ से आप एग्ज़ाम पोर्टल पे लॉगिन कर सकते हैं या फिर इस बटन में जाकर लास्ट में एग्ज़ाम लॉगिन पे आप क्लिक कर सकते हैं। आप इमीडिएटली एग्ज़ाम दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप प्रिपेयर नहीं हैं एग्ज़ाम के लिए तो आप जब भी आपकी इच्छा हो आप तब, लेकिन 30 सितंबर से पहले अपनी एग्ज़ाम ज़रूर अटेंड कर लें। तो हमें एग्ज़ाम लॉगिन में जाना है। यहाँ हमसे हमारा एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड पूछा जाता है। सो, आपको एग्ज़ाम पोर्टल पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद अपना एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड यहाँ पूछा गया है वो फिल करना है, जो कि आपको रजिस्ट्रेशन के बाद मिलता है। और उसके बाद आपको सिंपली साइन इन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे यहाँ आपका रजिस्ट्रेशन का डिटेल्स आएगा जिसमें लिखा हुआ है एग्ज़ाम अटेम्प्ट्स थ्री। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो आपको पता होनी चाहिए कि TERRE Olympiad की तरफ से हर स्टूडेंट को थ्री अटेम्प्ट्स दिए जाते हैं। ये थ्री अटेम्प्ट्स उन केसेस में होते हैं जब अगर बाय एनी चांस आपका मोबाइल का इंटरनेट ख़राब हो जाए या लाइट चले जाए कंप्यूटर पर एग्ज़ाम देते टाइम आपका सिस्टम एब्रप्टली बंद हो जाए, उन सिचुएशन में ये थ्री अटेम्प्ट्स काम आते हैं। अगर आपने एग्ज़ाम अपनी एक बार लॉगिन की है और एग्ज़ाम देते टाइम बीच में अगर फ़ोन बंद हो जाता है, इंटरनेट चला जाता है, तो आपके पास दो चांस और मिलते हैं दोबारा अपना एग्ज़ाम पोर्टल लॉगिन करने के लिए। मेक श्योर अगर आपने एग्ज़ाम अपना सारे क्वेश्चन अटेंड कर लिए हैं और अगर आपने सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया है तो आप दोबारा बाकी अटेम्प्ट्स नहीं कर सकते क्योंकि आपने अपनी एग्ज़ाम ऑलरेडी फिनिश कर चुकी है। दूसरा इम्पोर्टेंट है कि अगर आपने एग्ज़ाम ऑलरेडी लॉगिन कर दिया है, क्वेश्चन कुछ अटेंड कर लिए हैं और आपका एग्ज़ाम बंद हो जाता है किसी भी रीज़न से, तो जब आप नेक्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो आपने जो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम दिया था, जो क्वेश्चंस आपने सेलेक्ट किए थे करेक्ट आंसर्स, वो उस टाइम तक नहीं कंटिन्यू रहेंगे। आपको एक फ्रेशली नया एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ये एक सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसके साथ अगर स्टूडेंट्स को ये लगता है कि हर स्टूडेंट के लिए जो क्वेश्चन पेपर आता है 50 क्वेश्चंस का ये क्वेश्चन पेपर होता है, जिसमें आपको 30 मिनट दिए जाते हैं TERRE Olympiad की तरफ से सारे क्वेश्चंस को अटेंड करने के लिए। तो ये क्वेश्चन पेपर अगर एक साथ 10 बच्चे, 4 बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं है कि सभी स्टूडेंट्स को एक जैसा क्वेश्चन पेपर आएगा, क्योंकि ये ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो हर स्टूडेंट को अलग तरह का क्वेश्चन आएंगे। सो यहाँ स्टूडेंट्स ने ये मेक श्योर करना है कि चीटिंग का सवाल नहीं है। दूसरा इसमें इम्पोर्टेंट पार्ट है कि ये एक ऑनलाइन एग्ज़ाम है, तो इसमें जब भी रिज़ल्ट होता है वो सिर्फ बच्चों के मार्क्स है, स्टूडेंट्स के मार्क्स पे नहीं, तो उनके टाइम पे भी कैलकुलेट होता है। सो स्टूडेंट ने ये ध्यान रखना है कि जब वो एग्ज़ाम दें तो इस चीज़ का बहुत ध्यान दें। यहाँ आपका स्कूल का नाम दिया है, मेरा नाम है, एनरोलमेंट आईडी है जो भी हमें मिला था, सेलेक्ट लैंग्वेज, यहाँ लैंग्वेज का ऑप्शन एक दिया हुआ है जिसमें हिंदी, इंग्लिश और मराठी तीन लैंग्वेजेस के ऑप्शन है। स्टूडेंट अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग जो भी लैंग्वेज में वो एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करती हूँ तो मुझे मेरा क्वेश्चन पेपर हिंदी में आएगा। ये फिल करने के बाद हमें स्टार्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करना है। यहाँ TERRE Olympiad की रूल्स रेगुलेशन दिए हुए हैं, जहाँ दिया हुआ है कि लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, don't click back button. आप जब भी एग्ज़ाम दें तो गलती से भी बैक बटन पर क्लिक नहीं करें, क्योंकि अगर आपने किया तो आपका जो एग्ज़ाम में आपने क्वेश्चन अटेंड किए हैं वो सब इनवैलिड हो जाते हैं। ती student can log in on exam portal maximum three times, ये हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। और once after submitting the exam student will not be able to log in at the exam, already आपको बता चुके हैं। Student receiving maximum marks in minimum time will be considered in merit list. जैसा कि हमने बताया है कि एक ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो इसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यही है जो स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि इस एग्ज़ाम में सिर्फ बच्चों के मार्क्स ही नहीं, स्टूडेंट्स के मार्क्स ही नहीं, इसके साथ साथ उन्होंने एग्ज़ाम को फिनिश करने के लिए कितना टाइम लिया है वो भी कैलकुलेट होता है। तो स्टूडेंट्स को ये सलाह है कि जब भी वो एग्ज़ाम दें तो टाइम वेस्ट ना करें, इधर सर्च करें उधर सर्च करें, नहीं करें। आपको जो आंसर्स करेक्टली आते हैं आप फिल कीजिए, आप अपना टाइम लीजिए, बट don't expect कि अगर आपने हंड्रेड मार्क्स में से 96 मार्क्स लाए हैं लेकिन वो 30 मार्क्स में लाए तो आप विनर है, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि अगर किसी भी स्टूडेंट ने 15 मिनट में 85 मार्क्स या 86 मार्क्स लाए हैं तो वो विनर माना जाएगा, क्योंकि उसने एग्ज़ाम में मार्क्स लाने के लिए बहुत कम टाइम लिया है।
सो ये स्टूडेंट ध्यान रखें एग्ज़ाम देते time. Click on finish exam button once you are done with all the question. ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जब भी स्टूडेंट एग्ज़ाम देते हैं क्वेश्चन अटेंड करने के बाद आप अपने पेज को एब्रप्टली बंद ना करें, एग्ज़ाम पेज को लॉगआउट बटन पे क्लिक नहीं करें। आपका जैसे ही एग्ज़ाम के सारे क्वेश्चन अटेंड हो जाएं, वहाँ एक फिनिश बटन दिया हुआ है फिनिश एग्ज़ाम का, उस पर क्लिक कर दें तो आपका जो एग्ज़ाम का डेटाबेस है वो हमारे सर्वर पे सेव हो जाता है और वो एग्ज़ाम का आपका जो भी रिपोर्ट है वो हमें मिल जाता है। अगर आप फिनिश एग्ज़ाम बटन पर क्लिक नहीं करेंगे, डायरेक्टली अपने सिस्टम को बंद कर देंगे, तो आपने जो भी एग्ज़ाम के क्वेश्चन अटेंड किए हैं सब इनवैलिड हो जाता है और वो आपके क्वेश्चन सेव नहीं हो पाते हैं। तो हमें ओके बटन पर क्लिक करना है। नाउ जैसे ही हम स्टार्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करेंगे हमें इस तरह से अपीयर होगा। ये मोबाइल वर्जन है तो इस तरह से दिखाई दे रहा है। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर में करेंगे थोड़ा अलग व्यू होगा। तो यहाँ दिया हुआ है आपका टाइमर स्टार्ट हो चुका है। TERRE Olympiad की तरफ से थर्टी मिनट दिए जाते हैं फर्स्ट राउंड के एग्जाम के लिए फिफ्टी क्वेश्चन अटेंड करने के लिए। अगर कोई जो बच्चे फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड के लिए सिलेक्ट होते हैं तो उस राउंड में ये टाइम ट्वेंटी मिनट होता है, लेकिन अब ये फर्स्ट एग्ज़ाम है, फर्स्ट राउंड का एग्ज़ाम के लिए हम बात कर रहे हैं तो हम इसी पे फोकस करते हैं। स्टॉप एंड लॉगआउट का बटन दिया हुआ है यहाँ। अगर आप इन केस एग्ज़ाम अटेंड नहीं कर पा रहे हैं कुछ रीज़न से तो आप यहाँ से सिंपली अपना लॉगआउट कर दीजिए और एग्ज़ाम को स्टॉप कर दीजिए। बट आप जब भी नेक्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो आपने जो क्वेश्चन अटेंड किए हैं वो क्वेश्चन के आंसर्स वहाँ सेव नहीं होंगे, आपको फ्रेशली एक नया एग्ज़ाम देना पड़ेगा। फिनिश एग्ज़ाम का बटन है, जब भी आप सारे एग्ज़ाम्स सारे क्वेश्चंस अटेंड कर लें तो फिनिश एग्ज़ाम पे आपको क्लिक करना है। आपके अभी जैसे हमने ऑलरेडी एक बार लॉगिन कर चुके हैं तो यहाँ दिखा रहा है कि मेरे पास दो अटैम्प्ट्स ओनली हैं। ट्राई करें कि आप फर्स्ट अटैम्प्ट में ही पूरी एग्ज़ाम को अटेंड कर सकें। इस तरह से क्वेश्चन दिखाई देते हैं। और मेक श्योर जब भी आप TERRE Olympiad के लिए एग्ज़ाम के लिए लॉगिन करें तो आप अपना हेडफोन अपने पास रखें या फिर अपने फ़ोन या कंप्यूटर सिस्टम का ऑडियो टेस्टिंग कर ले, क्योंकि TERRE Olympiad के एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चन ऑडियो वाले भी होते हैं और कुछ इमेज आइडेंटिफिकेशन के भी होते हैं। सो, इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। जैसे ये इसमें आप दिखाई दे ये अफ्रीका में पाया जाने वाला एकमात्र जानवर है, जिसको पहचानिए। आपको करेक्ट आंसर पे जस्ट क्लिक करना है और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपको क्लिक कर देना है तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर में देंगे तो थोड़ा अलग व्यू होगा। आपके लेफ्ट हैंड साइड में आपके सारे क्वेश्चन नंबर्स दिखाई देंगे, तो वहाँ आप वहाँ पे क्लिक करके अपना क्वेश्चन अगर चेंज करना चाहते हैं, आंसर किसी क्वेश्चन का आंसर आपको लगता है कि आपने फिल किया है वो करेक्ट नहीं है, तो आप उस क्वेश्चन नंबर पर क्लिक करके अपना करेक्ट आंसर फिल कर सकते हैं। सो इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। इस तरह से आपको टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं, जिसमें कुछ इमेज वाले होंगे, कुछ ट्रू एंड फॉल्स होंगे, कुछ ऑडियो आइडेंटिफिकेशन वाले होंगे और कुछ रेगुलर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। तो इस तरह का क्वेश्चन, जैसे कि ये एक ऑडियो क्वेश्चन है तो हमें बस ऑडियो को सुनना है और आइडेंटिफाई करना है कि ये किसका आवाज़ है।
जो भी आपको करेक्ट आंसर लगे उस पर क्लिक कर दीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। सो, इस तरह से TERRE Olympiad का क्वेश्चन पेपर अपीयर होता है। जैसे ही आपके टोटल फिफ्टी क्वेश्चन आप, आपके सॉल्व हो जाएं, फिफ्टी क्वेश्चन आप अटेंड कर लें, तो आपको यहाँ पे एक बटन सारे आप एक बार अगर आप चेक करना चाहें, किसी का आंसर चेंज करना चाहें तो आप प्रीवियस क्वेश्चंस पे जाके अपना करेक्ट आंसर चेंज कर सकते हैं। आपके सारे जैसे ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएं आपको सिंपली फिनिश एग्ज़ाम बटन पे जाके क्लिक करना है। Are you sure? Yes. अगर आप श्योर नहीं है तो आप कैंसिल पे क्लिक कर दीजिए और दोबारा अपने क्वेश्चन में आंसर करेक्ट या चेंज कर सकते हैं। अगर आप श्योर हैं तो ओके पे क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आ गया आपका marksheet. So for example ये मेरा मार्कशीट आया है जहां मैंने चार मिनट बीस सेकेंड लिए, लेकिन मैंने कोई क्वेश्चन का करेक्ट आंसर शायद नहीं दिया, इससे मुझे ज़ीरो मार्क्स आए। आप लेकिन आप जितना क्वेश्चन करेक्ट आंसर देंगे आपको उतने मार्क्स मिलेंगे। ऑनलाइन एग्ज़ाम का सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि आपको अपनी मार्कशीट के लिए वेट नहीं करना पड़ता है, आपको इमीडिएटली अपनी मार्कशीट मिल जाती है, आपने कितने मार्क्स अटेंड किए हैं ये। लेकिन आप TERRE Olympiad के विनर हैं या नहीं, या आप फाइनल राउंड के लिए सेलेक्ट हुए हैं या नहीं, इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। थर्टी सितंबर के बाद अक्टूबर मंथ के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में TERRE Olympiad की तरफ से रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, जिसमें जो भी बच्चे सेकेंड राउंड के लिए सेलेक्ट होंगे उनका लिस्ट वेबसाइट पे अपलोड किया जाएगा। सो, uh, हमारी स्टूडेंट्स से यही एक रिक्वेस्ट होगी कि एग्ज़ाम देने के बाद वो पेशेंस रखें टिल सितंबर एंड के बाद ही ये रिज़ल्ट हम उनको बता पाएंगे कि वो फाइनल राउंड के लिए सिलेक्ट हुए हैं या नहीं। इसके बाद यहाँ एक नीचे बटन है जिस पे लिखा हुआ है डाउनलोड सर्टिफिकेट, तो आ, बेहतर होगा आप अपना सर्टिफिकेट इमीडिएटली डाउनलोड कर लें। डाउनलोड बटन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। इस तरह से आपका सर्टिफिकेट आपको दिखाई देगा बॉटम में। इन केस अगर आपने अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं किया है या अगर आप सर्टिफिकेट डाउनलोड करना भूल जाते हैं तो आपको करना क्या है कि आपको दोबारा से एग्ज़ाम पोर्टल पर लॉगिन करना है, अपना एनरोलमेंट आईडी और पासवर्ड डालना है वहाँ पे। आप जैसा ही ये करोगे, क्योंकि ऑलरेडी आपने एग्ज़ाम अटेंड कर चुके तो आपको दोबारा एग्ज़ाम के लिए लॉगिन नहीं दिखाया जाएगा, लेकिन आपको फिनिश, आपने ऑलरेडी एग्ज़ाम फिनिश कर चुके हैं ये दिखाया जाएगा और सिर्फ सर्टिफिकेट डाउनलोड का ऑप्शन दिया जाएगा। तो आप अपना सर्टिफिकेट इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे ही आप सर्टिफिकेट डाउनलोड करते हैं तो आपका सर्टिफिकेट इस तरह से आपको मिलता है।
जिसमें आपका नाम लिखा हुआ है, आपने किस राउंड में किस कैटेगरी के अंदर पार्टिसिपेट किया है। ये सर्टिफिकेट आप अपने स्कूल में अपने टीचर्स के या प्रिंसिपल को दिखा सकते हैं एज अ प्रूफ कि आपने TERRE Olympiad Exam अटेंड कर लिया है। आपकी जो मार्कशीट है आपके मेल पे आ जाती है, जो आपने ईमेल आईडी दिया है, करेक्ट ईमेल आईडी दिया है उस पर। सो होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको जब भी आप TERRE Olympiad की एग्ज़ाम देने चाहें तो आपको ये एक हेल्पफुल हो। And all the very best. Hope आप सब फर्स्ट राउंड की एग्ज़ाम अच्छे से अटेंड करें और फाइनल राउंड के लिए सेलेक्ट हों। Thank you.